नमस्कार दोस्तों, मेरे channel Skyline UPVC door and window system पर आपका स्वागत है। आज मैं आपको जिस बारे में जानकारी देने वाला हूँ वो है एक स्पेशल window, वो है डबल पताम window. दोस्तों, अभी तक लोग अपने घरों में जब भी वेंटिलेशन की ज़रूरत होती है तो वो अपने घर में लकड़ी या वुडन की ओपनेबल window या डोर लगाते हैं ताकि उनके घर में आसानी से ताज़ी हवा अंदर आ सके। लेकिन दोस्तों, समय के साथ साथ जैसे ट्रेंड चेंज हुआ, वुडन को हटके upvc रिप्लेस किया। अभी upvc में जब भी अपने घरों में अगर थ्री ट्रैक लगाते हैं तो उसमें मैश का ऑप्शन होता है, इसलिए हवा आती है। लेकिन अब सवाल उठता है कि जब भी अपने घरों में हम ओपनेबल window या ओपनेबल डोर लगाते हैं तब वहाँ पर हवा का कोई प्रोविज़न नहीं होता है। तो आज मैं आपको इसी बारे में जानकारी देने वाला हूँ कि किस तरह से हम अपने घरों में upvc की डबल पताम window या डोर लगा सकते हैं। तो दोस्तों, पूरी जानकारी के लिए कृपया हमारी वीडियो को आप अंत तक ज़रूर देखें ताकि आपको सारी जानकारी मिल सके। और हाँ, अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे रिक्वेस्ट है कि कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि सारी upvc से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन आपको जल्द से जल्द मिल सके। तो आइए शुरू करते हैं। यह है डबल पताम की चौखट के ऊपर डबल पताम window, जिसमें दो, एक पल्ला जाली का और एक पल्ला गिलास का लगाया गया है और इसके ऊपर जग लगने की संभावना होती है और हाई मेंटेनेंस वाली होती है। सेम ये डबल पताम का डोर है जिसमें जाली का पल्ला लगाया गया और एक वुडन का पल्ला है और इसमें भी जंग वगैरह की संभावना होती है, इसलिए भी ये भी हाई मेंटेनेंस वाली होती है। तो उसके लिए प्लेटेड में लगाई जाती है, चाहे window हो या डोर। तो हम ये वाली window का यूज कर सकते थे, बट समय के बदलते धीरे धीरे ट्रेंड आया upvc window का। और ये है एक फ्रेंच upvc window जिसमें दो पल्ले ग्लास के होते हैं और दो पल्ले जाली के होते हैं। और इस फ्रेंच window में डबल पताम के साथ साथ आपको ग्रिल का भी ऑप्शन मिलता है। अगर आप चाहें तो बीच में ग्रिल का भी लगवा सकते हैं, जिससे आपकी window की मजबूती और बढ़ जाती है। ये है डबल पताम की फ्रेंच window जिसमें दो पल्ले बाहर की साइड गिलास के हैं और दो पल्ले अंदर जाली के हैं। इन सबसे पहले दो सेट बनाए जाते हैं window के, एक दो जाली वाले का और दो ग्लास वाले का। और इन दोनों को कनेक्ट करने के लिए बीच में 30 एम एम का एक कपलर लगाया जाता है ताकि window को आसानी से जोड़ा जा सके। ये जोड़ना इसलिए ज़रूरी होता है ताकि बाहर जो ग्लास वाले पल्ले होते हैं उसके ऊपर एल हैंडल होता है और वो एल हैंडल अंदर वाले जाली वाले पल्लों पर ना टकराए, इसलिए बीच में इसमें गैप दिया जाता है। और एक पल्ले में बाहर की तरफ सपोर्टर दिया जाता है ताकि जब भी दूसरा पल्ला एक, एक पहले वाले पल्ले के ऊपर आता है तो उसकी लॉकिंग अच्छी तरह से की जा सके।
और पल्ले की मजबूती के लिए और साउंड प्रूफिंग के लिए इसमें प्रॉपर तरीके से रबड़ शीट डाली जाती है ताकि window में साउंड नहीं आए। ये जाली वाला पल्ला है, इसकी हाइट तकरीबन छः फुट है, इसलिए इसमें सेंटर में एक मुलियन डाला गया ताकि जो पल्ला है वो बीच में श्रिंक ना हो। और इसकी मजबूती के लिए और साथ ही हवा से पल्ला बंद नहीं हो इसलिए फ्रिक्शन स्टे लगाई गई है। और इसमें पल्लों में और फ्रेम में अच्छी तरह से रबड़ सील अच्छी क्वालिटी लगाई गई है ताकि साउंड या डस्ट वगैरह अंदर ना आ सके। ये देखिए, ये जाली वाला पल्ला है, इसमें भी अच्छी तरह से रबड़ सीट डाली गई है। इसमें 304 एस एस की ब्लैक कलर की मैश लगाई गई है जो कि जंग भी नहीं पकड़ती और देखने में भी अच्छी लगती है। अब हम आपको इसका hardware दिखाते हैं। इसमें गिलास वाले पल्ले में भी तीन सिक्योरिटी होती है। इसमें दो चटकनी लगाई जाती है, एक नीचे की तरफ और एक ऊपर की तरफ, ताकि window को अच्छी तरह से पहले जाम किया जा सके। उसके बाद उसकी जो सेंट्रल में लॉक है, एल हैंडल, वो लगाया जाता है ताकि window को कोई भी बाहर से नहीं खोल सकता। अब इसको एल हैंडल से पकड़ के बंद कर देते हैं ताकि window को अच्छी तरह से लॉक किया जा सके। उसके बाद अंदर वाले जो जाली के पल्ले हैं उसको भी अच्छी तरह से बंद करते हैं। उसमें भी थ्री सिक्योरिटी होती है। उसमें एक पल्ले में दो चटकनी होती है, एक नीचे की तरफ। इसको अच्छी तरह से बंद कर देते हैं ताकि जब सेंटर लॉकिंग हो तो ये पल्ला खुले नहीं। अब इसको अच्छी तरह से बंद करके एल हैंडल से बंद कर देते हैं। दोस्तों, इसमें एट एम एम का ग्लास का यूज़ किया गया है। चूँकि एट एम एम का ग्लास कलर्ड में नहीं आता, इसलिए इसके ऊपर गोल्डन कलर की फिल्म लगाई गई ताकि window देखने में अच्छी लगे। देखिए कितनी खूबसूरत लग रही है। ये एक अलग केसमेंट window जिसमें एक पल्ला जाली का है अंदर की तरफ और गिलास का है बाहर की तरफ। ये अपोजिट डायरेक्शन में इसमें पल्ले लगाए गए हैं ताकि एक पल्ला लेफ़्ट साइड में खुलता है और बाहर का पल्ला राइट साइड में, ताकि इसकी ओपनिंग अच्छी हो और हवा का जो वे है वो अच्छी तरह से अंदर आ सके। पल्ले की मजबूती के लिए और साउंड प्रूफिंग के लिए प्रॉपर तरीके से इसमें रबड़ शीट लगाई गई है और दोनों पल्लों में दो दो फ्रिक्शन स्टे लगाई गई है ताकि window को अपनी पोजीशन पर रोका जा सके। ये देखिए, ये भी बहुत खूबसूरत लगती है।
ये एक तीसरी किस्म की केसमेंट window है। इसमें दो window ऊपर और दो window नीचे हैं। इसमें ख़ास बात यह है कि इसमें फ्रिक्शन स्टे नहीं लगाई गई है, बल्कि इसमें फ्लैट हिंचे लगाए गए हैं ताकि window पूरी तरह से बाहर खोली जा सके। जब भी छोटी window बनानी हो तो उसमें फ्लैट हिंचेस लगाने चाहिए ताकि अच्छी तरह से बाहर कोई भी आ सकता है और जा सकता है। इसमें भी एट एम एम का ग्लास लगाया गया है, साथ ही गोल्डन कलर की फिल्म का यूज़ किया गया है और मल्टी पॉइंट लॉकिंग के साथ में ये window बहुत ही खूबसूरत और मजबूत लगती है। ये एक डबल पताम केसमेंट window का फ़ोटो है, जिसमें ये बताया गया कि दो window को अलग-अलग तरीके से बनाकर बीच में एक कपलर की सहायता से इसको जोड़ा जाता है ताकि window मजबूत बन सके। ये एक केसमेंट window है, इसमें अपोजिट डायरेक्शन में पल्ले लगाए जाते हैं, एक लेफ़्ट साइड में और राइट साइड में, और अच्छी तरह से इसको फिट किया जा सकता है ताकि हवा अच्छी तरह से अंदर आ सके। और hardware की बात करें तो इसमें भी फ्रिक्शन स्टे एसएस का लगाना चाहिए ताकि वो जंग भी ना खाए और window को अपनी पोजीशन पर अच्छी तरह से रोका जा सके। दोस्तों, अगर कलर में आप जाना चाहते हैं तो कलर के बहुत सारे सेट्स UPVC में आते हैं। उसके लिए आप हमारी कलर सेट्स वाली वीडियो देख सकते हैं, जहां पर आपको डिफरेंट टाइप के कलर सेट देखने को मिल जाएंगे।
दोस्तों, उम्मीद है कि हमेशा की तरह आपको भी मेरी ये आज की वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। इस वीडियो में अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप कमेंट्स बॉक्स में लिखकर हमें ज़रूर पूछ सकते हैं, या आप नीचे चल रहे नंबर पर कॉल कर सकते हैं। अगर आपको अपने घरों में कोई window लगवानी है या कोई डबल पताम की window डोर लगवाना चाहते हैं तो कृपया आप हमसे भी संपर्क कर सकते हैं, हम आपकी पूरी हेल्प करेंगे। तो कृपया अगली वीडियो के लिए आप ज़रूर अभी से सब्सक्राइब करके रख सकते हैं ताकि जब भी वीडियो रिलीज हो तो आपका नोटिफिकेशन आप तक ज़रूर पहुंचे। तो दोस्तों, वीडियो के लिए आप देखने के लिए धन्यवाद। Keep watching my video. Thank you.